studyiq ias, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।
नमस्कार दोस्तों। दोस्तों आज पार्लियामेंट के मानसून सेशन का आखिरी दिन था। काफी कुछ हुआ है इस मानसून सेशन में, लेकिन जाते जाते होम मिनिस्टर Amit Shah ने एक बहुत बड़ा बदलाव का अनाउंसमेंट किया और वो है हमारे देश का जो क्रिमिनल सिस्टम है, criminal justice system, उसके अंदर बदलाव होने जा रहा है। जो आईपीसी है, सीआरपीसी है, वो सब कुछ यहां पर बदला जाएगा। मैं आपको वीडियो में डिटेल से बताऊंगा क्या-क्या चीजें हो रही हैं और सबसे पहले तो मैं आपसे इससे चर्चा करूंगा कि जो capital punishment का अनाउंसमेंट किया गया है mob lynching को लेकर, आप सुनते ही हो काफी सारे खबरें आती हैं mob lynching को लेकर, तो इस पे फांसी की सजा का भी प्रोविजन रखा गया है। तो इसको डिटेल से जानेंगे और क्या-क्या बदलाव किए जाएंगे वो भी मैं आपको बताऊंगा। बहुत इंटरेस्टिंग होने वाला ये वीडियो, चलिए आगे बढ़ते हैं। लेकिन उससे पहले ध्यान रखिएगा, 15 अगस्त को आपको पता है इंडिपेंडेंस डे, और इस मौके पर स्टडी आईक्यू हर साल सबसे बड़ा सेल लेकर आता है। आपको कोई भी बैच लेना हो, प्योर इंग्लिश, प्योर हिंदी या फिर इंग्लिश बैच, तो आप हमारे वेबसाइट ऐप पर जाइए, कमेंट सेक्शन में इसका लिंक है, वहां पर जाकर यूज करिए कोड अंकित लाइव, ताकि सबसे कम दाम पर आपको कोई भी चीजें चाहिए, जैसे कि P2I बैच हो गया, ऑप्शनल हो गया, कोई भी कॉम्बो पैक हो गया, आपको सबसे कम दाम पर इस समय मिल जाएगा। और इसके साथ साथ अगर आप एमसीक्यूज अटेम्प्ट करना चाहते हैं तो मेरे इंस्टा पेज पर जा सकते हैं, वहां पर स्टोरीज में जितने भी एमसीक्यूज हैं उसको आप अटेम्प्ट कर पाएंगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं और सबसे पहले ये देखते हैं कि एग्जैक्टली क्या हो रहा है। जैसा कि मैं आपको कह रहा था, क्रिमिनल सिस्टम के अंदर जो क्रिमिनल लॉज हैं उसमें बड़ा बदलाव हो रहा है। देखो, हमारे देश में जो क्रिमिनल लॉज हैं बेसिकली तीन तरीके के आप कह सकते हैं। एक है 1973 का जो क्रिमिनल, अ, कोड ऑफ प्रोसीजर है, वो है आपका सीआरपीसी जिसको कहा जाता है। फिर 1872 का जो इंडियन एविडेंस एक्ट है और 1860 का जो इंडियन पीनल कोड है। आप सब देख सकते हो जो सीआरपीसी है इसको बदल के किया जाएगा भारतीय नागरिक सुरक्षा संहिता 2023। फिर इसके अलावा जो इंडियन एविडेंस एक्ट है इसको बदलकर कर दिया जाएगा भारतीय साक्ष्य बिल 2023, और फिर जो इंडियन पीनल कोड है 1860 का वो बन जाएगा भारतीय न्याय संहिता 2023। ठीक है, तो ये आपका चेंजेस किया जाएगा, लेकिन इसमें बहुत सारे बदलाव हैं वो मैं आपको आगे बताऊंगा। और जिसमें जो सबसे इंपॉर्टेंट है वो मैं आपको कह रहा था mob lynching के बारे में। देखो यहां पर एक चीज समझिएगा, ये जो बिल लाया गया है वो अभी पेश किया गया है लोकसभा में और ये मानसून सेशन खत्म हो गया है। जब अगला सेशन आएगा, क्योंकि अभी इसको स्टैंडिंग कमेटी में भेजा गया है, तो वहां से जो सजेशन आएगा, चेंजेस आएगा, फिर यहां पर लोकसभा में लाकर चेंज करके फिर बा-, बाद में उसको पास कराया जाएगा। देखना होगा कि अगले सेशन में, विंटर सेशन जो होगा आगे चलकर, क्या उसमें बदलाव होता है कि नहीं। लेकिन यहां पर जो मैं बात कर रहा था mob lynching के बारे में, इसमें कहा गया है कि यहां पर जो भी लोग शामिल होंगे उनको 7 साल की मिनिमम सजा, मतलब मिनिमम जो जेल टर्म है वो 7 साल का तो होगा, साथ ही साथ यहां पर डेथ पेनल्टी भी की जा सकती है, उसको फांसी की भी सजा सुनाई जा सकती है। लेकिन आप में से कई लोग ये सोच रहे होंगे कि mob lynching का फिर मतलब क्या होगा, कौन डिसाइड करेगा कि ये mob lynching था, कौन डिसाइड करेगा ये mob lynching नहीं था। तो बिल के अंदर बेसिकली अगर आप देखेंगे तो इसका डेफिनेशन भी लिखा गया है। इसमें यह बोला गया है अ ग्रुप ऑफ फाइव और मोर पर्सन, मतलब एक समूह है लोगों का जिसमें पांच या उससे ज्यादा लोग हैं और यहां पर वो एक मर्डर कमिट करते हैं, मतलब कि यहां पर किसी को मार देते हैं on the grounds of race, caste, community, sex, place of birth, language, personal belief या फिर किसी और दूसरे ग्राउंड पर। अगर यहां पर मॉब, जो भीड़ है, भीड़ मतलब पांच या उससे ज्यादा लोग किसी को भी मार देते हैं किसी ना किसी प्रकार से, अलग-अलग रीजन से, तो यहां पर उनको कड़ी से कड़ी सजा होगी। और क्या सजा होगी? इंप्रिजनमेंट ऑफ लाइफ। और यहां पर मिनिमम सजा सात साल की है। सात साल भी हो सकता है, दस साल हो सकता है, पंद्रह साल, बीस साल, जितना चाहे हो सकता है। और यहां पर फाइन भी लगाया जा सकता है। और साथ ही साथ अगर बहुत ज्यादा जुर्म किया गया है तो उस केस में फांसी की भी सजा सुनाई जा सकती है। तो ये आपको यहां पर ध्यान रखना है कि ये जो mob lynching है इसको लेकर फाइनली, क्योंकि काफी सारे लोग इसको रिकमेंड कर रहे थे, आप देखते ही होंगे कि पिछले कुछ समय से mob lynching की जो खबरें हैं वो काफी न्यूज में रही हैं। कोई जा रहा है, कोई ट्रेन में जा रहा है, कई बार बोला गया बीफ लेके जा रहा है, लेकिन वो खबर झूठी थी, लेकिन जो भीड़ थी, जो मॉब थी, उसने उसको मार दिया। इस तरह की कई बार ऐसी खबरें आई हैं, राइट। तो mob lynching को लेकर फाइनली सरकार ये कानून लेकर आ रही है। इससे स्पेसिफिक क्या क्या होगा वो यहां पर बोला जा रहा है। देखिए अब मैं आता हूं कि यहां पर ओवरऑल क्या चेंजेस किए जा रहे हैं। क्रिमिनल लॉज का मतलब क्या होता है? देखो क्रिमिनल लॉ रेफर करता है एक सिस्टम ऑफ लॉज, एक सिस्टम ऑफ कानून जहां पर जो क्रिमिनल्स होते हैं उनको कैसे पनिश किया जाएगा, कितनी सजा होगी, वो जो होता है उसी को हम कहते हैं क्रिमिनल लॉ। ठीक है, अब हमारे देश में आप देख सकते हो यहां पर जो Amit Shah है उन्होंने कहा कि 1860 से लेकर 2023 तक जो भारत के अंदर criminal justice system था वो बेसिकली ब्रिटिशर्स के आधार पर था और वो अभी तक चलता आ रहा था। लेकिन हम ये जो तीन चीजें बदल रहे हैं, ये जो तीनों मैंने आपको बताया बिल के माध्यम से बदला जा रहा है, इससे क्या होगा कि यहां पर बहुत सारी जो चीजें हैं criminal justice system में उसमें बदलाव आएगा। और वो बदलाव क्या है मैं आपको हाईलाइट करके बता रहा हूं। देखो यहां पर सबसे पहले मैं बात करूंगा जो महिलाएं और बच्चों के ऊपर क्राइम होता है उसमें सरकार काफी सख्ती रख रही है। यहां पर बोला गया है कि जो पनिशमेंट है for the rape of a women under twelve years, बारह साल से कम उम्र की जो बच्ची है अगर उसके साथ कोई रेप होता है तो उस केस में मिनिमम सजा, कम से कम सजा 20 साल की तो होगी ही। 20 साल का जो जेल टर्म है वो मिनिमम होगा। मतलब क्या है, कुछ भी हो जाए जज को 20 साल की सजा मिनिमम सुनानी पड़ेगी अगर किसी बच्ची के साथ रेप होता है, 12 साल से कम उम्र के साथ होता है। लेकिन ये इंप्रिजनमेंट ऑफ लाइफ भी हो सकता है, मतलब कि पूरे जीवन भर जब तक वो पर्सन जिंदा है तब तक, जब तक उसकी मृत्यु नहीं हो जाती तब तक उसको जेल में भी रखा जा सकता है। और इसके साथ साथ यहां पर यह भी बोला गया है कि अगर गैंग रेप होता है किसी भी प्रकार का तो उसमें भी 20 साल की सजा या फिर लाइफ टर्म जो है सुनाई जा सकती है। तो यहां पर महिलाएं और बच्चों को लेकर स्पेशली Amit Shah ने बोला कि हम यहाँ पर चेंजेस ला रहे हैं और ज़्यादा जो पनिशमेंट है उसको यहाँ पर बढ़ा रहे हैं। साथ ही साथ मैं आपको ये भी बता दूं, बोला जा रहा है कि ये जो चेंजेस किए जा रहे हैं उसमें आपने देखा होगा कई बार चीज़ें जेंडर न्यूट्रल नहीं होती। अगर मैं मान लो कहता हूँ रेप, ठीक है, यूजुअली हम सोचते हैं महिला या किसी बच्ची के साथ हो सकता है, लेकिन क्या होता है कि कई बार लड़कों के साथ भी रेप हो सकता है, इस तरह की चीजें हो सकती हैं। तो पहले उस चीज को नहीं देखा जाता था, ठीक है, लेकिन अब यहां पर क्या है कि जेंडर न्यूट्रल चीजें करने की कोशिश की जा रही है। मतलब कि कोई ऐसा क्राइम है जो देखा जाए कि अगर ये सिर्फ लड़का ही कर सकता है या फिर कोई लड़की कर सकती है, ऐसा नहीं होना चाहिए। बहुत सारी चीजें हैं जो दोनों के साथ हो सकता है, तो उसमें यहां पर बदलाव किया जा रहा है। पहली बार एक और चीज मैं आपको बता दूं, कई ऐसे ऑफेंसेज होते हैं जो बहुत छोटे होते हैं, मतलब कि कई बार ऐसे छोटे छोटे ऑफेंसेज हैं उसको लेकर पुलिस क्या करती है, उसको जेल में डाल देती है, जो कि नहीं डालना चाहिए। तो उस केस में क्या किया है सरकार, पहली बार कम्युनिटी सर्विस को लेकर एक पनिशमेंट लेकर आई है। मान लो अगर किसी ने कोई छोटा मोटा क्राइम कर दिया, मजबूरन कर दिया, ठीक है, मान लो कोई भूखा था, ठीक है, पैसे नहीं थे, अब उसका तो पेट भूखा है, कोई बच्चा है मान लो, तो वो कोई रोटी लेके जा रहा है कहीं से, मान लो किसी ने थोड़ा सा कुछ चुरा लिया, एक टॉफी चुरा लिया, कुछ ऐसा हो गया, छोटे छोटे क्राइम्स हैं, राइट। तो उस केस में क्या आप उसको जेल में तो नहीं डालोगे, आप उसको सही चीजें सिखाओगे। तो कम्युनिटी सर्विस हो गया, किसी की सेवा करना हो गया, ठीक है, गुरुद्वारे में जाकर सेवा करना हो गया, कहीं पर कुछ काम करना हो गया, इस तरह की चीजें सरकार पहली बार लेकर आई है। अभी तक ये चीजें हमारे criminal justice system के अंदर नहीं थी। अब नेक्स्ट जो एक और इंपॉर्टेंट मुद्दा है ना, I am sure कि आप सभी लोग इस बात से मानोगे, हमारे देश में क्या होता है कि एक वर्दी जो खाकी है ना, उसको बड़ा प्राउड तरीके से देखा तो जाता है, लेकिन इसके साथ साथ जो आम नागरिक है उसको बड़ा डर लगता है। देखो, पुलिस हमारी रक्षा करने के लिए हमें तो और सेफ फील करना चाहिए, पुलिस दिखती है हमें आसपास तो हम और डर जाते हैं, तो ऐसा नहीं होना चाहिए, राइट। तो पुलिस कई बार एक्सप्लॉइट करती है, इसी का डर हमें रहता है। कभी भी किसी को अगर मान लो ऐसा हुआ, वो अपने मनमाने तरीके से अपने पावर इस्तेमाल करके जेल में डाल दिया, तो यहां पर Amit Shah जी ने स्पेसिफिकली बोला है कि पुलिस अपना पावर को एक्सप्लॉइट ना करे, गलत इस्तेमाल ना करे। हमने यहां पर उसको इंश्योर किया है बिल के अंदर, उसमें चेंजेस किए हैं कई सारे, और हम चाहते हैं कि जो बार काउंसिल ऑफ India है, लॉ कमीशन है, वो भी कई सारे चेंजेस बताए, लोगों, लोग भी अपना सुझाव दें, उसमें अगर बदलाव करना होगा तो हम करेंगे। अब इसमें सरकार ने बदलाव क्या किया मैं आपको बताता हूं। देखिए क्या होता था कि कई बार पुलिस किसी को पकड़ लेती थी, सोचती थी कि ये सस्पेक्ट है, इसी ने क्राइम किया होगा, ये सोचकर किसी को पकड़ लेती थी और इसको कस्टडी में डाल देती थी कई दिनों तक। अब आपको पता है हमारे देश में ऐसा नहीं होना चाहिए, 24 घंटे के अंदर उसको मजिस्ट्रेट के सामने करना चाहिए। लेकिन क्या होता था कि पुलिस कई बार उसको बंद कर देती थी जेल में और बताती नहीं थी। अगर उसके फैमिली वाले आते थे, रिलेटिव्स आते थे, पुलिस कहती थी वो नहीं, वो तो हमारे पास नहीं है। तो इस तरह की जो चीजें होती थी यहां पर खुद ये Amit Shah जी ने बोला पार्लियामेंट के अंदर, तो इसको रोकने के लिए हमने ये किया है कि हर एक पुलिस स्टेशन के अंदर एक पुलिस ऑफिसर होगा जिसको डेजिग्नेट किया जाएगा और उसको सर्टिफाई करना होगा। अगर कोई भी पर्सन जेल के अंदर जाता है, पुलिस कस्टडी में आता है, तो उस केस में यहाँ पर पुलिस सर्टिफाई करेगी, रिलेटिव्स को कंपलसरी उसको बताना होगा कि हाँ ये जो पर्सन है ये इस समय पुलिस कस्टडी के अंदर है, वो मना नहीं कर सकता। तो हर एक पुलिस स्टेशन के अंदर एक पुलिस ऑफिसर को डेजिग्नेट किया जाएगा कि इसकी जिम्मेदारी है। ऑब्वियस सी बात है, अगर कल के डेट में कुछ गलत पता चलता है तो उसी पुलिस ऑफिसर के ऊपर एक्शन जो लेना है वो यहाँ पर लिया जाएगा। फिर इसके साथ साथ आप देख सकते हो यहाँ पर यह भी बोला गया है कि अगर मान लो कोई पुलिस है वो दोषी पाया गया, वो अपने पावर का गलत इस्तेमाल कर रहा है, तो गवर्नमेंट उसके ऊपर कितना क्या प्रोसिक्यूट, प्रोसिक्यूट करेगी कि नहीं करेगी, यहां पर उसको सस्पेंड करेगी कि नहीं। तो इसके लिए यहां पर कहा गया है कि मैक्सिमम 120 डेज में सरकार को फैसला सुनाना है। जो सरकार है वो एक्शन लेगी, उसको 128, 120 डेज के अंदर, 4 महीने के अंदर बताना है कि वो पुलिस ऑफिसर को छोड़ा जाए या फिर प्रोसिक्यूट किया जाए। अगर मान लो कोई, कोई एक्शन नहीं लिया जाता 120 दिन में, तो ऑटोमेटिकली मान लिया जाएगा कि उसके ऊपर एक्शन लिया गया है, प्रोसिक्यूशन किया गया है, उसको सस्पेंड कर दिया जाएगा। ठीक है, तो ये आपका मतलब एक टाइम लिमिट कर रही है सरकार कि इतने दिनों में ये चीज हो जानी चाहिए। फिर इसके साथ साथ यहां पर जो जस्टिस डिलीवरी सिस्टम है उसको और एफिशिएंट बनाया जा रहा है। आपको पता है हमारे देश के अंदर एफआईआर वगैरह को लेकर भी काफी ज्यादा मुश्किल हो जाता है। कई जगह पर अगर आप एफआईआर करने जाते हो, करना चाहते हो, तो पुलिस भी कई बार मना कर देती है। ऑल्दो होना नहीं चाहिए, एफआईआर एक बहुत ही बेसिक चीज है, हर एक पुलिस ऑफिसर की जिम्मेदारी है उसको रजिस्टर करना। तो यहां पर क्या किया गया है, बिल के अंदर स्पेसिफिक टाइमलाइन मेंशन किया गया है कि एफआईआर दर्ज करना होगा, कितने दिन में यहां पर, अ, रिप्लाई आएगा पुलिस का। आप देख सकते हो बोला गया है कि police have to furnish an update on FIR within 90 days. मान लो आपने एफआईआर दर्ज किया, आपका मोबाइल गायब हो गया, कुछ भी हो गया, आप, आपके साथ किसी ने छेड़छाड़ किया, कुछ भी हुआ, तो 90 डेज के अंदर एफआईआर दर्ज करने के 90 डेज के अंदर पुलिस को बताना होगा कि उसने क्या एक्शन लिया है, क्या हुआ है, आखिर अपडेट देना होगा उसके बारे में। फिर इसके साथ साथ अब, अब टेक्नोलॉजी का जमाना है तो ई एफआईआर भी आप देश में कहीं से भी कर सकते हैं। फिर इसके साथ साथ जीर-, जीरो एफआईआर, आपको पता होगा जीरो एफआईआर क्या होता है। यूजुअली क्या है ना कि मान लो अगर महाराष्ट्र के किसी गांव में, किसी शहर में, आ, कोई क्राइम हुआ महाराष्ट्र के अंदर, ठीक है, तो वहां पर अगर कोई क्राइम हुआ है तो यूजुअली क्या होना चाहिए, एफआईआर वहां पर होना चाहिए, वहीं पर जो पुलिस है उसका तलाश करेगी, उसकी, अ, जो भी इन्वेस्टिगेशन है वो किया जाएगा महाराष्ट्र पुलिस के द्वारा। लेकिन अगर मान लो वो पर्सन कैसे ना कैसे बच के, अगर उसको मारने की कोशिश की गई, वो बच के यूपी आ गया, दिल्ली आ गया, तो दिल्ली मान लो आ गया तो वो दिल्ली में भी एफआईआर दर्ज करा सकता है। तो उस तरह के एफआईआर को कहते हैं, मतलब जहां पर इंसिडेंट हुआ उसके अलावा कहीं आप करा रहे हो तो उसको जीरो एफआईआर कहा जाता है। तो जीरो एफआईआर के केस में आप देखिए क्या होगा, आपने दिल्ली में एफआईआर दर्ज किया, अब दिल्ली पुलिस की जिम्मेदारी होगी कि वो एफआईआर 15 दिन के अंदर महाराष्ट्र ट्रांसफर करेंगे, उस जगह पर उस पुलिस को ट्रांसफर करेंगे। आना समझ में? तो ये टाइम बाउंड मैनर में चीजें हों, ये अब इंश्योर किया जाएगा। फिर इसके साथ साथ अब क्वेश्चन है कि मान लो अगर एफआईआर दर्ज हो गया, कुछ हो गया, अब आपको पता होगा चार्जशीट, मतलब पुलिस अगर इन्वेस्टिगेट करती है तो कोर्ट में चार्जशीट दायर करती है। इन्वेस्टिगेशन के बाद जो चार्जशीट है, अब देखिए उसमें कई बार पुलिस बार बार कोर्ट को कहती रहती है, न्यायपालिका को, कि सर हमें और समय चाहिए, और समय चाहिए, तो करते करते साल भर, दो साल, पांच साल, दस साल, आपको पता ही है किस तरह का सिस्टम है। अब बोला गया है कि 180 डेज से ज्यादा तो होना ही नहीं चाहिए। वैसे टाइम लिमिट दिया गया है 90 डेज का। पुलिस जो भी इन्वेस्टिगेशन कर रही है उसकी चार्जशीट 90 डेज के अंदर फाइल होनी चाहिए कोर्ट के अंदर, और मैक्सिमम और 90 डेज यहां पर उसको मिल सकता है अगर कोर्ट ग्रांट कर दें। कोर्ट कहे कि हाँ ठीक है, इस केस में और और इन्वेस्टिगेशन चाहिए, तो 90 डेज के अंदर यहां पर आपको हम और टाइम देते हैं। तो मैक्सिमम 180 डेज मतलब 6 महीने के अंदर अंदर चार्जशीट पुलिस को फाइल करनी होगी ताकि कोर्ट में उसकी सुनवाई आगे बढ़ सके और सजा सुनाई जा सके। ठीक है, अब फाइनली यहां पर टेक्नोलॉजी, जैसा कि मैं कह रहा था आज के जमाने में टेक्नोलॉजी के बिना कुछ भी नहीं है, सब कुछ टेक्नोलॉजी के बेस पर है। अभी तक क्या होता था हमारे देश के अंदर कोर्ट में यहां पर जो पेपर रिकॉर्ड है उसी को एविडेंस के तौर पर लिया जाता था। यहां पर जो इलेक्ट्रॉनिक रिकॉर्ड है, मान लो कोई फोन पर अगर कोई आप चीज दिखाना चाहते हो ये वो, तो उसमें थोड़ा मुश्किल आती थी, लेकिन अब उसमें बदल दिया गया है। अब यहां पर जो नया चेंजेस किया गया हमारे लॉज में, उसमें जो इलेक्ट्रॉनिक या फिर डिजिटल रिकॉर्ड है वो भी एडमिसिबल होगा, उसको भी यहां पर लीगल वैलिडिटी दी जा रही है। तो ये भी एक बड़ा बदलाव हो रहा है। फिर इसके साथ साथ अगर मान लो पुलिस कहीं पर सर्च कर रही है, सर्च एंड चालान प्रोसिक्यूट कर रही है, कहीं पर तलाशी ले रही है, तो कंपलसरी हो जाएगा वीडियोग्राफी करना। तो पुलिस को कंपलसरी कर दिया है, कहीं पर आप सर्च करने जा रहे हो किसी भी जगह पर, ठीक है, तो वहां पर पुलिस को कंपलसरी कैमरा ले जाना पड़ेगा, ताकि कल के डेट में अगर कोई भी दिक्कत आती है, मतभेद होता है, तो वो कैमरे के थ्रू यहाँ पर चीज़ें बताई जा सकें। फिर फाइनली यहाँ पर टेररिज्म को लेकर पता ही है, टेररिज्म अभी पूरी तरह से खत्म हुआ नहीं है, देश में कोशिश है उसको पकड़ने के लिए। कई बार क्या होता है ना, टेररिस्ट बाहर से, जैसे दाऊद इब्राहिम हो गया, पाकिस्तान में बैठा हुआ है वो, वहां पर भारत में अगर टेररिज्म फैलाने की कोशिश करें, तो यहां पर क्या हुआ है कि बोला जा रहा है कि कई सारे जो नए ऑर्गेनाइज्ड क्राइम से रिलेटेड चीजें हैं, नए ऑफेंसेज हैं, टेररिस्ट एक्ट है, उसमें यहां पर सरकार बदलाव कर रही है। जैसे कि अभी तक क्या था कि अगर मान लो जैसे दाऊद इब्राहिम हो गया, वो तो पाकिस्तान में छुप कर बैठा है, वो भारत अभी आया नहीं है, तब तक उसके ऊपर केस नहीं चल सकता, लेकिन बिना उसके प्रेजेंस के भी, उसके एब्सेंस में यहां पर उसके ऊपर केस चलाया जा सकता है। तो ये भी बड़ा बदलाव हुआ है। ध्यान से समझिएगा कि अगर आप भारत में नहीं हो तो भी आपके ऊपर केस चलाया जा सकता है। अब फाइनली यहां पर एक और क्वेश्चन है कि मान लो कोई क्राइम होता है, कोई चीज होता है, तो पुलिस क्या करती है, किसी को अरेस्ट कर लेती है कि हाँ यही दोषी होगा, फिर मामला कोर्ट में जाता है। लेकिन कई बार यह देखने को मिला है कि मान लो पुलिस ने अरेस्ट किया, ठीक है, उसमें कई बार होता है कि कन्विक्शन रेट बहुत कम है, कन्विक्शन रेट जो है बहुत कम है कि मान लो 10 लो, लोगों को अरेस्ट किया, 10 क्राइम ऐसे हुए, 10 लोगों को अरेस्ट किया, तो उसमें से छह लोग, छह लोग तो छूट गए और 4 को ही सजा हुई। तो आखिरकार जो लोग छूटे तो उनका क्या होगा? कई बार ये भी होता है कि पुलिस एविडेंस नहीं जुटा पाती है, राइट, एविडेंस वगैरह नहीं हो पाता पुलिस के पास, तो इसकी वजह से कई लोग जो क्रिमिनल्स हैं वो छूट जाते हैं। तो वैसा नहीं होना चाहिए, कन्विक्शन रेशियो ज़्यादा होना चाहिए। तो सरकार कह रही है, Amit Shah ने कहा कि 90% हम कन्विक्शन रेशियो लाने की कोशिश करेंगे। अब 90% कैसे आएगा? यहां पर यह बोला गया है कि जो भी, अ, अ, हीनियस क्राइम है, जहां पर जिस भी क्राइम में 7 साल से ज्यादा की सजा है, हर जगह उन सभी जगहों पर फॉरेंसिक टीम भेजी जाएगी ताकि वहां पर एविडेंस कलेक्ट किया जा सके। ठीक है, जितने भी फॉरेंसिक टीम है ताकि एकदम पुख्ता सबूत हो, ताकि कोर्ट में दिखाया जा सके और यहां पर उस दोष जो क्रिमिनल है उसको सजा दिलाई जा सके। तो ये यहां पर अब बड़ा बदलाव अगेन किया जा रहा है। इसको लेकर भी क्रिटिसिज्म हो रहा था, मैं देख रहा था लोकसभा के अंदर, कई लोग का कहना है कि, अ, यहाँ पर कि, अ, कई जगह पर फॉरेंसिक टीम है ही नहीं, दूर दूर जाना पड़ता है, तो कैसे आ पाएगी फॉरेंसिक टीम? अब देखो ये तो समय बताएगा क्या है। फाइनली कंक्लूजन क्या निकलता है, देखो यहाँ पर जो भी चेंजेस हो रहे हैं मैं आपको बता दूं, Amit Shah जी ने कहा है 313 चेंजेस किए जा रहे हैं हमारे India के criminal justice system के अंदर। और Amit Shah ने यह भी कहा कि अभी तक क्या होता था कि जो भी लॉज बनाए गए थे हमारे देश के अंदर, ये criminal justice system के अंदर, वो सब कुछ यहां पर ब्रिटिशर्स के लिए था, लोगों को पनिश करने के लिए था, justice देने के लिए नहीं था। हमने यहां पर जो बदलाव किया है वो लोगों को justice देने के लिए, कोई पनिश करने के लिए नहीं है, हम justice देना चाहते हैं। तो I hope कि आपको सब कुछ समझ में आ गया होगा इस वीडियो के माध्यम से क्या-क्या होने जा रहा है। बहुत सी अभी और चीजें हैं जो बाद में सामने आएंगी, मैं आपको बताता रहूंगा। जाने से पहले एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन, क्या आप बता सकते हो कि कौन सा ऐसा जो ऑफेंस था, क्रिमिनल ऑफेंस था, जिसको सुप्रीम कोर्ट ने स्क्रैप कर दिया है? सेक्शन 497 था आईपीसी का, जिसकी वजह से अब वो को, अब वो क्रिमिनल ऑफेंस नहीं रहा। इन चारों में से आपको बताना है। इसका राइट आंसर आप सबको पता है, मेरे इंस्टाग्राम पर तो मिलेगा ही, वहां पर अगर आप नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से ले सकते हैं इसका सही उत्तर। मैं कई सारे जो एमसीक्यूज हैं वो यहाँ पर स्टोरीज में डालता रहता हूँ। बाकी अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम पर आइए, अलग-अलग सोशल मीडिया पर आप जुड़ पाओगे। और जैसा मैंने बताया, UPSC की अगर आप तैयारी कर रहे हो, just use the code Ankit live to get maximum discount. यहां पर कोई भी आपको बैच लेना हो। एंड I hope कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.
studyiq ias, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।